नमस्कार मित्रों कैसे हैं आप आए आज एक नए ब्लोग के साथ हम पहुंच चुके हैं अचला पंचायत के सत्वेहनी अस्थान पे जो हरनाथपुर गराम में पढ़ता है जो बेचिरागी गाउं है और मार मारहों का इतिहास है आए चलते हैं इसा पूरु द्रितिय सतावदी से मार काल के समय का ये कहानी समानता मारहों का इतिहास उराओं के इतिहास समंद रहा है यह वो अस्थान है जहां साथ बेहने सती हो गई थी इसलिए इस जग का नाम सत बेहनी रखा गया कुराओं के उत्सो जनी सिकार यान इस्तियों का आखेट करना यों कर्मा तथा सरहुल परव के लोक गितों का लोक का थाओं में मारहों के सम्मंद में अनेक साथ बिद्मान है यह अस्थपस्थ हो जाता है कि प्राचीन काल में पलामू गढ़वा में मारहों का एक छत्र अधिकार था यहीं पे उनकी बस्ति हुआ करती थी और अपने जीवन यापन को यहीं से वो सवारते थे आज यह अस्थल बिरान पड़ा हुआ है यहां पे अकाल पड़ा हुआ है पानी की एक बुंद नहीं है उस जमाने में जब पानी यहां भरा हुआ करता था तो यहां सातों बहने प्रति दिन कितरा नहाने आया करती थी और एक दिन एक ऐसा घटना हुआ जो एतिहास में एत समेक बहन वो तलाप में डूबने लगी और डूबती करम में, सभी बहने उनके मिलकर बचाने के करम में अपने आपको प्राणों कूई आहुती दे करके इस नाम को अस्थल को रोसन किया. तवी से उनके पुरुवज इस जगह को सत्वहनी के नाम से बिख्यात किया. खुरिषक प्रविर्ती के मारहों का इस छेत्र में आकर बसने की घटना को इतिहासकार इसापुरुव की घटना को स्वीकारते हैं. आप अपने अतिहासी जगों के बारे में जानने के लिए इस चैनल पर बने रहे हैं और इसी तरह से प्यार बनाया रखें चैनल को सस्क्राइब करें एक ने वीडियो साथ हम आते हैं